Praise Lord, Hallelujah, Prabhu की सुधी हो, हमारे आतिपवितर सवी शक्तिमान, Prabhu की सुधी हो, महीमा, आज की दिन हो, Hallelujah, मेरे प्रियोलोपर मेशों ने हमें एक साथ 2022 जुलाई 20 तारिक आज शिशित करके दिया है, कि हम अपने आतिपवितर सवी शक्तिमान, Prabhu की सुधी कर सके, आराध ना कर सके, हम इस सुन दरव से के लिए दिल से धन्यवाद करें, अपने हाथों को उठा कर धन्यवाद करें, धन्यवाद पिता, धन्यवाद, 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 पिछले पूरे दिन भर, Prabhu ने हमें समभाला है, मेरे प्रियोलोग, किते लोग को इस बात का अबोध है, कि परम पहुते नहीं पाई लेकिन हर एक परिशानी करते हैं दहने बात मतंवात करते हैं आपके प्यार हमारे उपर प्रबल है उसके लिए धन्यवाद धन्यवाद प्रबू आप हमारे आगे पीछे चारो तरफ से आपने हमें सम्हाले रखा है अपने स्वर्गदूतों को भेज कर हमारी रखवाली आप करते हैं उसके धन्यवाद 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 धन्यवा कहता है हालेलुया 24 वे अध्याय में भजन सहीता प्रत्वी और जो कुछ उसमें है यहुआ ही का है जगत और उसमें निवास करने वाले भी आमेन क्योंकि उसी ने उसकी नी समुद्रों के उपर द्रिड करके रखी और महानदों के उपस्तिर किया है हालेलुया आमेन और 9 और 10 में क्या लिखा है मेरे प्रियों लोग उसमें ऐसे लिखा है 8 से हम पढ़ेंगे वह प्रतापी राजा कौन है परमेश और जो सामर्तियों पराकरमी है परमेश और जो युद्ध में पराकरमी है हेफाट को अपने सिर उन्चे करो और सनातन के द्वारों तुम भी खुल जाओ क्योंकि प्रतापी राजा प्रवेश करेगा वह प्रतापी राजा कौन है सीनाओ को यहवा वह प्रतापी राजा है मेरे साथ फिर से कहे मेरा परमेश वह सीनाओ को यहवा वही प्रता पी राजा है हालेलुया आई आँखों को बंद करें हम साथ में प्रातना करेंगे हमारे सुर के पता हमें निवाद करते हैं सुन्द समय के लिए प्रभू ईश्यमसी के नाम से पता हम आपके उपस्ति में आते हैं धन्यवाद पता आपने हमारे प्रातना सुनी है और हमें आपके उपस्ति में आने का मौका दिया प्रभू ये संदेश सुनने वाले हर एक जनको ईश्यमसी के नाम से आश्षिट करते हैं पता धन्यवाद पता आपने उनको समहाने रखा सुरक्षित रखा पिशले दिन और रात प्रभू उसके धन्यवाद प्रभू आपने आच्छी नीन दी उसके धन्यवाद पता आपने आज उनको जगाया है उसके धन्यवाद पता आज कि दिन प्रभू ये संदेश सुनने का आपने मौका दिया उसके धन्यवाद पिता और ईश्यमसی के नाम से इनको एक वाब आज शिछिद करते हैं प्रभू उनके जो भी जरूते हैं प्रभू उसमें आपका ईश्यमसी के नाम से अद्बुदकार यहो जो भी रोग से पिर्द है और यह संदेश सुन रहे हैं तो इश्यमसी के नाम से उनको चंगाई मिले हर एक रोक के बंदन आज तूट जाए आज श्वासन ने उनको मिले पूर शांती उनके शरीर में प्रवर्दित हो हर एक रोक से छुटकारा इश्यमसी के नाम से मिले अद्बुतकार ये प्रभू आपने किया है उसके लिए धन्यवाद पिता प्रवू आपने उनको आरनल कपटू का अपने दिया है उसके धन्यवाद पिता हालेलुया जिनको नौकरी नहीं है उनको नौकरी मल जाए परिवार में समाधान हो हालेलुया इश्यमसी के नाम से समाधान, खुशी से भर चाए, हम परातना करते हैं उनके परिवार में, प्रभू जो बच्छों के पढ़ाई को लेके जो भार से हैं, प्रभू आप अद्मिशन आप दिलाएं, प्रभू आच्छे एक्साम्स में रिसल्स मिलें, हालेलुया, आपके बड़ी खरपा हो, हम पर जातना करते हैं, हर एक एदक्षिन से बढ़ार में, प्रभू यह जो जनरेशन है, यह जो पीड़ी है, प्रभू आपको जान कर जीने वाले बने, हालेलुया, वो प्रभू आपके मेज के सामदेे, प्रभू जैतुर के फल जैसे वो आके बड़े, प्रभू, इनका समादा बड़ा रहे प्रबू क्योंकि आप हमारे साथ है आप उनकी और है हालेलुया प्रबू धन्यवाद पिता धन्यवाद धन्यवाद वैसे ही जो भी आर्तिक विश्य में जो भार से हैं और भवन के भवन के कारियों में वो जो पूरा काम नहीं कर पा रहे हैं प्रबू आप उन के लिए सही रास्ता खुल के दे आप आज के मीटिंग को भी आप असाधारन तरीके से स्वेश तरीके से आप आशिशत करते हैं उसके धन्यवाद सारा आदर और महीमा पिता हम आपको ही देते हैं ईशिमसी के नाम से हम मांगते हैं आमें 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 हालेलुया मेरी प्रियो लोग परमेश आप सबको बहुत आएट से आशिशते हैं और याद रखें आज शाम को हमारे इंगिन समय सारे नौ बजे मीटिंग रहेगा तो आप ज़रूर उसके भागी बने परातना के साथ हालेलुया और अपने प्रियो जनों को आपके दोस्तों को आपके रिष्टेदारों को सब को आप बता हैं और वो ज़रूर मीटिंग के भागी होने के लिए आप उनको उत्तेश ना दे हालेलुया आज ये दिन जो परमेश विएर पवितरात में हाफती है वैसे ही है परमेश्वर मैं तेरे लिए हाफता हूँ हालिलूया अमेन यहां पर क्या लिखाया है कि जैसे हिरनी नदी के लिए जल के लिए हाफती है जीवित परमेश्वर के लिए हम भी वैसे ही हाफते रहें वैसे ही परमेश्वर के लिए हमें भी पियास होनी चीए हलेलुया यहाँ पर जो पवितरात्मा में व्यक्तिके तौर से जो हमें रोसमर्य के जीवन में इस्तमाल करने के लिए हमें यहाँ पर वच्शन सिखाते हैं हम देख सकते हैं कि हमारे परमेश और ईशमसिipp जो है धन्य वचिन में कहते हैं कि अगर तुम पूछोगे तो परमेशय देगा, तुम खटखटाऊगे तो परमेशय तुम आउले खोल के देंगे, मांगोगे तो तुम में मिलेगा, हालेलुया, लेकिन ये वचिन पूरा होने के लिए हमें एक प्यास होना ज़रूरी है, पर परमेशु के लिए कुछ करना है परमेशु से में जो कुछ पाना है जैसे कि अगर हमें प्यास लगती है तो हम कैसे ने कैसे पानी पीने की कोशिश करते हैं अगर ग्यात्रा भी कर रहे हो अगर हमें बहुत प्यास लग गए तो हम गाड़ी रोक के भी किसी ना किसी तरीके से हम पानी पीने के कोशिश करते हैं कई से खरीब लेंगे या कुछ तो करेंगे वैसे ही परमेश्य के प्रवर्ती को देखने के लिए परमेश्य के प्रवर्ती को अपनाने के लिए अनुभाव करने के लिए हमें एक प्यास होना जरूरी है, हाललुया जिसे वच्छन में कहते है जीवते ईश्वर परमेश्वर का मैं प्यासा हूँ मैं कब जाका परमेश्वर को अपना मूँ दिखाऊंगा यही इच्छा यही एक प्यास हमें होना चाहिए कि हम जीवते ईश्वर परमेश्वर का मैं प्यासा हूँ मैं कब जाता परमीशोर को अपना मूँ दिखाऊंगा हालेलुया ये संदेश सुनने वाले मेरे फ्रीयों लोग हमें ऐसे एक प्यास होना चाहिए पवितरादमा हम से पूछते क्या हमें ऐसा प्यास है अगर प्यास है तो बड़े बड़े फ्रवर्थी को हमान भव कर सकते है जिन्हों ने भी ऐसे प्यास अपने अंदर जो बढ़ाया वो परमीशोर का आशिश को उनने देखा जख्रिया के जीवन में क्या हुआ था वो बहुत जादा वो प्यास उसमें था और इसलिए वो क्या करता है वो सिकमर के जो पेड़ है उसमें तक वो चड़के बैट गया कि वो किसी ना तरीके सीश मसी को देख ले और महाँ परमीशोर उसका प्यास सिफ उसको बुला कर ही उसका प्यास नहीं बुजाया लेकिन उसके घर तक जाके उसको आशिशती हालेलुया इसलिए हमें ऐसे प्यास उनाचे परमीशोर से हम पाने के लिए परमीशोर के आवाज को सुनने के लिए परमीशोर को देखने के लिए हम देख सकते हैं जिसके रखती है बहाँ से, जो बीड़ थी, जो बारा साल से, वो हर एक उस जो बड़ी भीड़ थी, उस सब को सामना करते हुए, वो जाती है इशमसी को छूने के लिए, उसकी बेमारी के बीच में भी, वो वहाँ पर मैशवर को छूने जाती है, वो उसका प्यास दिखाता है, हमें इसलिए मेरे प्रियों लोग कि क्या हमें भी ऐसे प्यास हैं लेकिन काफी बार क्या होते हैं सोने में हमें जादा प्यास रहती है और अगर थंड भी हो तो और मज़ा आता है सोने में बिस्तर में और लपेट के हम सोने कोशिश करते हैं लेकिन मेरे प्रियों लोग हमें देखना है कि हमारा जो ध्यान है वो किस पर है इस दुनिया के चीज़ों पर या पर मेश्वर के और हम जैसे उधारन के लिए अगर देखे कुछ-कुछ देशों में जहां पानी काग बहुत कमी होता है और उनका एक कुछ समय होता है कि वो उ सीट होगा या साथ सीट होगा और वो मिलने के लिए लोग क्या करते हैं एक रात पहले ही वो जाके टिकेट काउंटर के सामने सो जाते हैं ताकि सुबह जब काउंटर खुलता है तो सबसे पहले वो सामने खड़े रहे और उनको वो टिकेट मिल जाए वैसे ही प्रभू में हमें कुछ पाने के लिए प्रभू को जीविते परमेश्वर से पाने के लिए उनको देखने के लिए पवितरात्मा में आगे बढ़ने के लिए परमेश्वर के सामत को नुभव करने के लिए परमेश्वर के आरोगय को प्रात करने के लिए हमें प्यास होना चाहिए प्रमेश्वर के राच्छे में कारी करने के लिए हमें वो प्यास होना चाहिए अगर वो प्यास होगी तो ज़रू निश्यत और से प्रमेश्वर हमारे प्यास को बजाएगा मेरे प्रमेश्वर हमारे प्यास को पुरा करेगा हमें काफी बार चिंता होती है, सोच होती है, लेकिन हमें प्यास होना जरूरी है, इसलिए मेरे प्रियों लोग परमेश्वर के लोगों हमें परमेश्वर से पाने के लिए, परमेश्वर की और बैटने के लिए, परमेश्वर से करीब होने के लिए हमें प्यास होना जरूरी ह हमें इच्छा हो नीची है अगर ऐसे होगा तो फिर हम और खुछ नहीं कर पाएंगे हम फेस्बुक या यूट्यूब या यह सब तरते हुए हम समय नहीं निकालते हुए बैठिंग लिए कि परमेश्वर के पास बैठने के लिए परमेश्वर से प्रात करने के लिए हमेशा ह हमें भी वैसे ही मेरे प्रियों लोग प्यास होना चीकि परमेश्वर के उपस्तिकों मुझा नभव करना है और वही चीज़ हमें प्रेज़ना देती है कि हम परमेश्वर के साथ बैठ सके हम प्रातना करने के लिए बैठेंगे सुबह सुबह हो या करात को हो हाललुया वो दिखावे के लिए नहीं रहेगा वो उसकी जरुद बन के वो परमेश्वर के लिए जो प्यास है उसके कारण वो बैठता है हललुया फिर वो किसी को दिखाने के लिए नहीं होता है वो प्यास से परमेश्वर के उपस्तिकों नभव करने के लिए वो चाहत से वो भाग के हालेलुया मेरे प्रियोर लोग ये संदेशने वाले मेरे प्रियोर हमें सीचे लोग, डेख से लोगों को ऐसा प्यास है फिर पाइने के लिए खड़े रहना है अगर एह प्यास रहे खाए के लिए वो तयार रहेगा हालेलुया जैसे कि हम देखते हैं अगर कोई धारन के लिए पानी पकरने के लिए जा रहे हो वो पानी पीने के लिए बीस रुपे देने होंगे वो अगर बहुत जादा प्यासे हैं तो वो बीस रुपे भी देने के लिए तयार हो जाते हैं वैसे ह मेरे प्रियों लोग दुनिया के हर एक खुशी को प्राप करने के जगे पे क्या हम परमेश्व क्यों प्रस्थिति को प्राप करने के लिए प्यासे हो सकते हैं हम इस दुनिया में आज के दिन भी परमेश्वर के बड़ी खरपा को परमेश्वर के सामत पौन भाव कर सकते हैं हम में परमेश्वर चाहते हैं कि हमारे द्वारा वो ईश्यमसी को प्रवर्ति में वो दिखा है हालेलुया हजारो लाखो करोडों लोग रक्षा को प्राथ करें उधार पाएं इस मसी में जीए करके ऐसी एक इच्छा ऐसी चाहर परमेश्वर के उस प्रताफ में में जीने के लिए हमें इच्छा होना जरूरी है, प्यास होना जरूरी है, हलिलुया जब इसे प्यास रहेगा तो हमारा रातना में खुद जाएंगे हम खुद प्रातना में बैटेंगे हम गुद परमेशो के उपस्टिती को खोज़ते हुए बैटेंगे, हलिलुया मेरे प्रियों लोग इसलिए आज के दिन जब ये संदेशन में मिलता है तो हम अपने आपको समर्पित करें कि परमेशों को पाने के लिए परमेशों से खरीब रहने के लिए हमें भूप होनी चाहे है, में प्यास होनी चाहे है और इसी प्यास के साथ आच्छाम के मीटिंग में भी हम भागे होंगे मेरे साथ कही शमसी के नाम से हम बढ़ेंगे और बढ़ेंगे और बढ़ेंगे और बढ़ते हैं जाएंगे और उनकी महिमा को प्रगठ करेंगे We are blessed, we are really blessed and we are permanently blessed and highly favored God bless you, God bless you, God bless you